की नमस्कार दोस्तों जैसा आप YouTube पर देख रहे हो कि बहुत सारे चैनल हैक हो नहीं है तो क्या आप ऐसी गलती करते हो क्या वो ऐसे जो जिनका channel hack होता है क्या वो ऐसी गलती करते हैं जिस वज़े से उनका channel hack हो जाता है आज इस वीडियो में आप लोगो गलती भी बताओंगा और कैसे आप अपने channel को hack होने के बाद recover कर सकोगे वो भी मैं आप लोगो बताऊंगा जिहां बहुत यह आसान तरीका है और first of all मैं आप लोगो एक ही चीज़ बताऊं जब आपका चैनल हैक होता है या फिर कभी आपको जैसे आप रात को सो या सुभा पता चला कि आपका चैनल हैक हो गया हो तो उसमें आपको पैनिक नहीं करना है जो first step आपको उठाना है वो भी मैं आपको बताऊंगा और कैसे आप अपने चैनल को बचा सकते हो वो भी बताऊंगा कैसे आप आपका चैनल जो है हैक होता है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा चलिए वीडियो को देनना करते हुए स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले मैं बताता हूँ कि channel hack कैसे होता है देखे channel hack होने के बहुत सारी reason है पहला तो phishing का होता है कि आपको कोई भी gmail पे कोई भी sponsor का आपको mail आता है जैसे ही इस मॉईल पर मेरा YouTube login है तो मुझे इस पर mail आया तो मैंने क्या किया इसी पर से जाके मैंने इस Link पर क्लिक किया तो वो क्या होता है, इस मॉईल पर जितना सारा data है, मेरा जितना सारा चीज है, वो सारा उसके पास चला जाता है और वो उसको कैसे भी दूसरे मोईल में खोल के रखूंगा उससे फिर मैं अपना चैनल का जो मोईल है वो अलग रखूंगा और काम करने का वो अलग रखूंगा यह चीज होता है या फिर अगर आपके पास एक ही मोईल है तो आप क्या कर सकते हो कि आप उस लिंक पे क्लिक नहीं करो सबसे पहली च तो जैसे आप उठते हो या फिर कैसे भी आपको पता चलता है कि आपके चैनल पे हैक हो गया है और आपका चैनल पे कोई भी अनुल लाइव स्ट्रमिंग की जारी है क्रिप्टो करन्सी मांगा जा रहा है जैसा आप यह है कि सपोर्ट रिसेंट में हुआ था जिस पर आप दे चलता है तो यूटूब के नजर में वह वालेशन होता है तो उससे क्या होता है आपका जो चैनल है वह डिलीट कर दिया जाता है यूटूब के तौर पे हटा दिया जाता है तो उस लाइव स्ट्रीम को कैसे भी डिलीट करने का सोचो फर्स्ट तिंग यह अगर आपका जब यह चीज हो जाता है लाइव इस्ट्रिम भी आप डिलीट कर दें तो आपका चैनल है है आप पास्वर्ट चेंज करने का कोशिश करो सेकेंड स्टेप यह है थर्ड स्टेप आप क्या करो थर्ड स्टेप करो कि आप अपने टूटर एकाउंट पर जाओ नया टूटर बनने के बाद आप क्या ट्यवर लिखो तिम यूट्यूब या यूट इस तरह करके उंको मेंसोन करो और उनको बकता हो जल्द document करें और जल्दी देगा कि आप हमें follow करें और हम आपको DM करते हैं, वो link देगा, तो link पर आपको यूटूब इंडिया के द्वारा या YouTube टीम के द्वारा एक link दिया जाएगा, उस link पर जैसे आपको एक form fill up करना होगा, side में आपको दिख रहा होगा, मैं ये laptop से कर रहा हूँ, आप देख सकते ह तो यहाँ चैनल नेम आपको नहीं देना है, आपको अपना real नाम देना है, real name जैसे अनुपरम कुमार सिंग है, जो मेरा valid document ID है, जिस पर नाम है, यहाँ contact email address मैं देदूगा, अपना, ठीक है, मैं contact email address देदूगा, ठीक है, और फिर उसके बाद channel ID, तो channel ID में आप देख सकते यहाँ पर, कि channel ID में आपको यहाँ youtube.com channel और यह जो last में, you, see, you, आप zoom करके, मैं आपको दिखा रहा हूँ, you, see, you, z, h, f, z, nine, z, के, इस तरह करके देख, आपको सिर्फ यह देना है, यह youtube.com slash channel यह सब करके नहीं देना है, first thing आपका यहाँ हो गया, अब उसके बाद आपने कब channel बनाया था, वो आपको देना है, primary email address associated with your channel और youtube, जो आपका channel से related, जो gmail है, आपको यहाँ देना है, can you currently sign in, आपको क्या currently अभी sign in कर पार हो, yes, no, में बताना है, किस category पर था, आपको वो selected है, यहाँ पर आप जैसे click करोगे, तो आपको यहाँ देख सकते हो, इस तरह करक yes करोगे, तो यहाँ आपको option मिलेगा, no है तो no, पता कर देना आप यहाँ पर, इसलिए आप हर वक्त थोड़ा सा सत्तर कर रहो, do you notice any new video, अगर आपको कोई new video जैसे live streaming चलता है, तो आप यहाँ पर से उसका भी दे सकते हो, do you notice any other change to your channel, जैसे ही आप यहाँ कर सकते हो, जैसे भी आप चैनल बनाओ, तो एक recovery setup, जरूर recovery mail या recovery mobile आप जरूर दो, कैसे देते हैं, अगर आपको इस चाहिए, तो comment करके बताना, मैं आपको बता दूँगा कि कैसे आप recovery mail और यह सारा चीज़ दे सकते हो, is the channel currently associated with brand account, तो brand account के आपका channel है, तो आप यहाँ पर no कर सकते हो, ठी detail about adsense, adsense account मांगेगा, is your channel link with adsense, अगर आपका channel monetize है, हाँ, monetize ही channel hack होता है, तो यहाँ पर yes ही कर देना, is your channel linked with adsense account, linked with multiple network, तो यहाँ पर no करना, ठीक है, और इसके बाद yes, अगर आपका होगा तो कर देना, yes, और फिर यहाँ पर आप देखो, यह device ही usually sign in to a channel, यह सारा चीज आ पूछा जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर IP address, तो यह link जो आपको दिख रहा है, यहाँ पर please visit, तो इस पर आप जैसे click करोगे, तो आपका जो यह laptop या आपका mobile है, उसका IP address आपको यहाँ पर देखने की मिल जागा, sign up country reason आपको यहाँ देखने की मिल जागा, location यह सारा आप यहाँ share some details, और choose file screenshot of the supplement, यह आप screenshot लेकिए यहाँ पर डाल सकते हो, ठीक है, और यह सारा चीज करने के बाद एकदम सही सही जानकारी भणने के बाद, आपको यहाँ क्या करना है, आई authorize पर click करके submit कर देना है, जैसे आप यह submit करोगे, आपका channel को क्या करेगा, YouTube देखे पहले, पहले वो जो है, पूरा अच्छे से देखेगा, समझेगा, उसके बाद आपका channel आपके पास होगा, तो इसी चलते मैं बोलता हूँ हर वक्त कि आप कुछ ना कुछ ऐसा मतना करो, जिससे आपका channel पर कोई problem आए, जिससे आपका channel hack हो, तो होप यह आप लोगो वीडि देखेगा है, जिससे आपका खब मैं हो आपका लोग जिससे आपका